हेलो डियर स्टूडेंट, आज के वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे आपके KVS के सिलेबस के बारे में। आप सभी को पता होगा कि KVS ने वैकेंसी रिलीज़ कर दिया है, जो कि टोटल आपका तेरह हज़ार वैकेंसी है, जो कि अपने आप में बहुत बड़ी बात है इतनी वैकेंसी देना, क्योंकि हर कोई का सपना होता है कि KVS टीचर बने और उसका जो भी बेनिफिट है हम उठाएँ, क्योंकि KVS आपको टीचिंग लाइन में बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटी देता है आगे बढ़ने के लिए। तो इसलिए ये जो इंडिया का बेस्ट टीचर के लिए जॉब होता है KVS, हर टीचर का सपना होता है कि KVS टीचर बने। तो आज के वीडियो में हम लोग यही डिस्कस करेंगे आपके सिलेबस के बारे में कि भाई पीजीटी टीचर बनना है तो उसके लिए क्या पढ़ना होगा, पीआरटी टीचर बनना है तो उसके लिए क्या पढ़ना होगा। तो आज की वीडियो हमारा बेसिक सिलेबस के बारे में ही रहेगा। तो अगर आप सिलेबस को जान जाएंगे तो आप अपनी तैयारी परफेक्ट रूप से कर पाएंगे। तो देखिए, जो आपको अभी सिलेबस दिख रहा है ये ये पीजीटी एग्जाम पैटर्न 2022 यानी पीजीटी टीचर के लिए है, जो कि आपको पता होगा कि पीजीटी टीचर वही बनते हैं जिनके पास मास्टर डिग्री होता है, यानी मास्टर डिग्री हो और प्लस में 50% यानी आपका 50% पासिंग मार्क्स होना चाहिए, ठीक है। और इसमें सीटेट कोई मस्ट नीड नहीं होता है अगर आपके पास मास्टर डिग्री है तो, ठीक है। बाकी मास्टर डिग्री होने के बाद भी अगर आप सीटेट पास हो तो भी आप अप्लाई कर सकते हो, अदरवाइज आपके पास अगर सीटेट नहीं भी दिया है तो आप अप्लाई कर सकते हो पीजीटी के लिए, ठीक है। तो देख लीजिए आपका ये सिलेबस है, इसमें क्या दिया है कि आपका जो जनरल इंग्लिश होगा वो दस नंबर का होगा, जनरल हिंदी पार्ट वन में जो है हिंदी, इंग्लिश और जनरल नॉलेज ये होता है आपके पार्ट वन में, यानी इंग्लिश दस नंबर का, ठीक है, दस क्वेश्चन दस नंबर का, हिंदी आपका दस क्वेश्चन रहेगा, दस मार्क्स नंबर का रहेगा, और आपका जनरल नॉलेज जो है करेंट अफेयर वो भी आपके दस क्वेश्चन रहेंगे जो कि टोटल दस मार्क्स के होंगे, ठीक है। पार्ट टू में अगर देखा जाए तो आपका रीजनिंग एबिलिटी है, कंप्यूटर लिटरेसी है और पैडागोजी है और सब्जेक्ट कंसर्न है। देखिए आपको रीजनिंग एबिलिटी में दस क्वेश्चन देंगे, दस मार्क्स का होगा, ठीक है। और कंप्यूटर लिटरेसी में भी दस क्वेश्चन होंगे जो कि दस नंबर का होगा, और पैडागोजी में आपको बीस क्वेश्चन होंगे, बीस नंबर का होंगे, यानी हर क्वेश्चन एक नंबर का होगा आपका। टोटल डेढ़ सौ क्वेश्चन जो कि डेढ़ सौ नंबर का होगा। मेन आपका रह जाता है ये सब्जेक्ट कंसर्न, ये क्या होता है? देखिए जो भी आपने मास्टर डिग्री किया है या फिर साइंस से हो या फिर मैथ आपने किया है, ठीक है, मैथ लिया है, फिजिक्स लिया है, केमिस्ट्री, जिसमें भी आप ऑनर्स किया है तो उससे रिलेटेड आपके क्वेश्चन अस्सी नंबर के आएंगे, ठीक है। तो ये आपका था पीजीटी लेवल का सिलेबस, तो आप अपना देख सकते हो और इस हिसाब से अपना तैयारी कर सकते हो, ठीक है। देख लेते हैं आपके टीजीटी टीचर के लिए क्या होता है, इंग्लिश, हिंदी, मैथमेटिक्स, साइंस और सोशल साइंस, संस्कृत के लिए क्या है।
देखिए जनरल इंग्लिश के लिए आपको क्या करना है कि दस क्वेश्चन रहेंगे, ये भी दस, यानी ये भी तीनों पार्ट में क्या है, दस दस नंबर का है आपका तीनों, हिंदी, इंग्लिश और जनरल नॉलेज, ठीक है। रीजनिंग एबिलिटी में क्या होगा, चालीस क्वेश्चन रहेंगे, इसमें बढ़ा दिया आपका, उसमें क्या था दस क्वेश्चन था पीजीटी में, इसमें क्या है चालीस क्वेश्चन है जो कि चालीस मार्क्स के रहेंगे। कंप्यूटर लिटरेसी आपका दस नंबर का रहेगा, यानी दस क्वेश्चन दस नंबर का रहेगा। और पैडागोजी जो होगा वो चालीस क्वेश्चन रहेंगे, चालीस मार्क्स के रहेंगे टोटल, चालीस नंबर के, ठीक है। तो ये थे आपके KVS के मतलब टीजीटी टीचर बनने के लिए। इसमें सब्जेक्ट कंसर्न नहीं होता है, आपका मेन होता है रीजनिंग एबिलिटी, ठीक है, और ये पैडागोजी, ये आपको पढ़ लेना है। मेन फोकस किस पे, किस पे करना है आपका, रीजनिंग एबिलिटी और पैडागोजी और ये जीके पर। तीन पार्ट अगर आपने कंप्लीट कर लिया तो आप एग्जाम पास कर जाओगे। बाकी मैं कटअप के लिए भी अलग से आपको वीडियो प्रोवाइड करूंगा कि प्रीवियस ईयर में कितना कटअप गया था। आ, तो आप अगर चैनल पर नए होंगे तो चैनल को Subscribe कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि मैं यहाँ पर आपको CTET, KVS, NVS और हर टीचर लेवल का तैयारी कराता हूँ, ठीक है। तो ये देखिए आपका जो है टीजीटी लेवल का है, जो कि फिजिकल और हेल्थ एजुकेशन जो भी आते हैं टीजीटी में, उनके लिए सिलेबस दिया है। तो वो अगर स्टूडेंट होंगे तो वो अपना देख सकते हैं, ठीक है। ये सेम है आपका, कोई चेंजिंग नहीं है, बस सब्जेक्ट कंसर्न में आपका सौ नंबर का क्वेश्चन, सौ क्वेश्चन रहेंगे, सौ नंबर के रहेंगे। जो भी फिजिकल के लिए या हेल्थ एजुकेशन के लिए जाना चाहते हैं, टीजीटी टीचर बनना चाहते हैं, उनके लिए ये सिलेबस है, ठीक है। बाकी देख लेते हैं आपके पीआरटी के लिए क्या है, प्राइमरी लेवल में सिलेबस क्या रहता है। देखिए प्राइमरी लेवल में जो सिलेबस आपके होते हैं, जनरल यानी इंग्लिश, हिंदी और जनरल नॉलेज जो होते हैं दस दस नंबर के रहते हैं, दस दस क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। रीजनिंग एबिलिटी में आपका दस क्वेश्चन रहते हैं, दस नंबर का रहते हैं, ठीक है। कंप्यूटर लिटरेसी आपके दस क्वेश्चन रहते हैं, दस नंबर के रहते हैं, ठीक है। पेडागोजी में आपका बीस क्वेश्चन रहता है, बीस नंबर का रहता है, ठीक है। सब्जेक्ट कंसर्न यानी अस्सी और अस्सी। सब्जेक्ट कंसर्न इसमें अगर बात की जाए तो प्राइमरी लेवल में होता है आपका साइंस, ठीक है, और सोशल साइंस। इस तरीका से आपका सब्जेक्ट कंसर्न आप चूज कर सकते हैं। मैथ से हैं या साइंस से हैं, मतलब मैथ से हैं तो आपको साइंस में भी काउंट किया जाएगा। बाकी अगर एस एस टी यानी आर्ट्स से हैं तो एस एस टी में काउंट किया जाएगा। तो ये आपका सब्जेक्ट कंसर्न होता है, अस्सी नंबर का होगा। इसमें मेन इंपॉर्टेंट आपका जो महत्वपूर्ण है वो सब्जेक्ट कंसर्न है। चलिए हम देख लेते हैं कि भाई साहब आपको हिंदी और इंग्लिश के लिए तैयारी के लिए कौन सा बुक परचेज करना चाहिए।
देखिए, आपको जो बुक परचेज करना है, ज़्यादा कुछ परचेज नहीं करना है। क्या करना है आपको, प्राइमरी टीचर एग्जाम के लिए पीजीटी, टीजीटी और प्राइमरी टीचर एग्जाम के लिए आपको क्या करना है कि ऑल अगर सिलेबस को कवर करना है आपको तो एक चंद और विवेक शिवराज का जो है ना पब्लिकेशन का आप बुक खरीद लीजिए और उससे पढ़ाई कीजिए, आपका सारे सिलेबस कवर हो जाएगा, उसमें सारा दिया है, ठीक है। प्रीवियस ईयर का या फिर न्यू पैटर्न का सारे क्वेश्चन उस पर दिया रहता है इस चंद में। अब देखिए आपके इंग्लिश के लिए क्या करना है कि quick learning objective general English के लिए क्या करना है आपका कि एस चांद का ही आप खरीद सकते हैं या फिर आर एस अग्रवाल या फिर विकास अग्रवाल, जो भी आपको बेस्ट लगे वो आप परचेज कर सकते हैं, इंग्लिश के लिए है, ठीक है। बाकी रीजनिंग और वर्बल और नॉन वर्बल के लिए आपको क्या करना है, अरिहंत का पब्लिकेशन का या फिर इंदु सिजवाली, ठीक है, इस, इस पब्लिकेशन का आप बुक ले सकते हैं। किसके लिए, रीजनिंग एबिलिटी के लिए, ठीक है। बाकी अगर आप बात किया जाए गाइड कंप्यूटर, ठीक है ना, कंप्यूटर साइंस के लिए आपको क्या करना है, अरिहंत का, अरिहंत पब्लिकेशन का आप बुक ले लो। आप कोशिश करना है कि अरिहंत का दोनों आप ले लेना, रीजनिंग का भी और कंप्यूटर का भी। बाकी इसमें जो होगा आपका आर एस अग्रवाल भी बेस्ट रहता है, बाकी इस चंद को आप प्रीफर कर लेना, ठीक है। ऑल से कवर सिलेबस करने के लिए इस चंद का बुक आप खरीद लेना, ठीक है। बाकी ऑल the best है, आपका जॉब और ड्रीम दोनों पूरा हो, आप मेहनत से लग जाओ तैयारी में। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि मैं नेक्स्ट जो आपका वैकेंसी है KVS का, इसके लिए मैं आपको क्लास भी लाने वाला हूँ। अभी हमारे क्लास जो चल रहा है वो सीटेट का चल रहा है, तो इस वजह से मैं जब तक ये फॉर्म फिलअप नहीं होता है तब तक मैं KVS के बारे में अभी कुछ नो मतलब ये अपडेट था, इसलिए सिलेबस के बारे में तो मैंने आपको प्रोवाइड कर दिया। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। बाय।